कि अगर बात करें तो इसमें एक बड़ा खुलासा हुआ है यह तीन तस्वीरे जो आपने देखी यह तीन तस्वीरे जो है मैं इस अटेक की कह सकते हैं गुथ की एंग आतंक्यें को मदद पहूंचा रहे थे आपको बतातें के अ निसार एहमद मुश्ताक एहमद और फरीग एहमद यह तीनों जो हैं लगतार आतंक्यों को मदद पहूंचाने का काम कर रहे थे परन्तु इनका भी एक mastermind था जिसे अगर बात की जाए SOG की टीम्स ने जो है वो पूश्टाच के लिए हिरासत में लिया था वो एक बठिंडी के मदरस्ते का teacher है यानि की मोलवी जो है मोलवी मंजूर जो है ये बताया जा रहा है कि ये इनका भी mastermind था जो इने पूरे दिशा निर्देश ठेता था और बताता था कि इने कब क्या करना है और कैसे करना है जी हाँ ये तीनो पिच्चर आपने देखी और ये तीनो जो है mastermind का बताये जा रही है पुंच टेरर अटैक के जो की अटैक हुआ और जिसमें तस्वीरे दिल दहलाने वाली सामने आई और हमारे भारत की पांच सपूतों की शहादत हुई आपको बता दे कि इसमें अगर बात करें तो मोलवी से पूष्टाच में कई बड़े खुलासे हुए हैं और इन खुलासों में जो है उसने ये साफ बताया है कि वो लगातार जो है पाकिस्तान के संपर्क में था पाकिस्तान से ज खुलासे गोरने दो होने की उमीद जो है वो जताई जा रही है माना जा रहा है कि मोलवी का जो फोन है मोबाइल फोन है उसे शब्त कर लिया गया है और अब शायद ये फोन जो है जब इसकी जांच होगी तो कई और बड़े खुलासे जो है वो हो सकती है फोरण सिक लाप में इसकी जांच जो है वो करने के लिए फोन को भेज दिया गया है और साथी साथ अगर बात की जाए तो मोलवी से पूछताच में सूतरों ने बताया ह है कि उसने बताया कि उसने जो है पूरे डिरेक्शन तो है इन तीनों को दिये थे और सूतरों के अनुसार बता दे कि ये भी पता चला है कि लक्षित ताइबा और जैशे का जो जैशे मोहम्मद का एक जॉइंट मोड्यूल जो है वो लगातार काम कर रहा था इसको लेकर औ उनके जरीए लगातार कोड़ेड मेसेज के जरीए जो है बात्चित हो रही थी अपने मोबाइल फोन्स जो है उनका इस्तमाल नहीं किया जा रहा था ताकि ये किसी भी तरीके से रडार में ना आए और साथ ही ये भी कुलासा हुआ है कि इस पुंच चैरर अच्यायक की मिल हुए थे और जो पांच से चे आतंकी बताए जा रहे हैं चे से साथ आतंकी जो बताए जा रहे हैं समय राजोरी पुंच जिला के अंदर एक्टिव हैं उन्हें पहले ही बिना हत्यारों के सीमा पार भेजा गया था उन्हें यहां पर गुस्पैट करवाई गई और उसक इन आतंकीों तक वो हत्यार जो हैं पहुंचाए थे और फिर काफी रेकी करने के बाद यह आतंकी निसार एहमद और बाकी जो तस्वीरे आपने देखी वो लगातार जो हैं इलाके की रेकी करते रहें इलाके में चानबिन करते रहें और फिर पूरा प्लैन जो है वो तयार कि कब कैसे और कहां करना है साफ़तोर पर अगर बात करें तो इसमें साफ मना जा रहा है कि ओजी डब्ली उसका एक बड़ा नेटवर्क जो है वो काम कर रहा था वो लगातार जो है दुशा निर्देश पर जो है कारवाई कर रहा था इन आतंक्यों को जो है मदद पहुंचान तो ये एक बड़ी खुलासा जो है पुंच टेरर अचैक में सामने आ रहा है जिसमें ये साफ हो गया है कि इसके तार जो है जम्मू तक जुड़े हुए नजर आ रही है जम्मू के बचिंदी इलाके के अगर बात करें तो यहां के एक मदरसे में पढ़ाने वाला मूलवी जो अब भी खुलते हुए नजर आएंगे आपको बतादे कि यह कहीं न कहीं जो अटैक वा था 20 इप्रल को पुंच में सेने वहान पर उसमें लगातार जो है कई लोगों को हिरासत में लिए जा रहा है कई जल्द से जल्द जो है अन देश्यतगार्दों को धेर किया जा सके इ जोड़े रहें दियार्थ में उसके साथ पाकी अपडेट्स के लिए